एक साल पहले तक बिटकॉइन को डिजिटल संपत्ति बताने वाले अमेरिकी उद्योगपति एलन मस्क की कंपनी टेस्ला ने बिटकॉइन में अपनी पिछहत्तर फीसद होल्डिंग बेच दी है। बुधवार को टेस्ला का जून तिमाही के नतीजे घोषित किए गए। उसमें कहा कंपनी ने कि बिटकॉइन में अब तक अपनी कंपनी पिछहत्तर फीसद होल्डिंग निकाल चुकी है, जिससे कंपनी को लगभग तिरानवे दशमलव छः करोड़ डॉलर मिले हैं। 2021 की शुरुआत में टेस्ला ने बिटकॉइन में डेढ़ अरब डॉलर का निवेश किया था। सर, मस्क ने बिटकॉइन क्यों बेच दिए? वो तो भविष्य बता रहे थे, इसको बता रहे थे कि ये भविष्य है निवेश का, तो उन्होंने क्यों बेच दिए फिर ये बिटकॉइन?
मस्क के नाम पर या मस्क के के ट्वीट से और बिटकॉइन को और क्रिप्टो करेंसी के सपोर्ट से प्रभावित होकर बहुत सारे लोगों ने क्रिप्टो करेंसी खरीदी थी। हालांकि उस समय भी चर्चाओं में हम लोग लगातार ये कहते थे कि क्रिप्टो करेंसी को लेकर और बिटकॉइन को लेकर बहुत सारे सवाल बने हुए हैं। मस्क के साथ आ, मस्क की कंपनी गहरे दबाव में है, टेस्ला को कैश की ज़रूरत है और इसलिए डेढ़ बिलियन डॉलर के आसपास का निवेश है, जिसमें पचहत्तर फीसदी के आसपास का निवेश मस्क निकाल चुके हैं और वो पैसा वापस लाना चाहते हैं। टेस्ला कई तरह से दबाव में है, ब्याज दरों में बढ़ोतरी हो रही है, बैटरी और और जो इलेक्ट्रिक कार बनाने के की मेजर कॉस्ट है उसमें बढ़ोतरी हो रही है और इसके अलावा Twitter को खरीदने की जो उनकी उत्साहवर्धक घोषणा थी और जो कोशिश थी वो भी मुश्किल में फंस गई और वो अदालती झगड़े में पहुंच गई है। बिटकॉइन से मस्क का बाहर आना या बिटकॉइन का से बाहर निकलना आमतौर पर काफ़ी हद तक बिटकॉइन के को लेकर जो बना हुआ सेंटिमेंट है बाजार में, जो नेगेटिव सेंटिमेंट है, उसको और ज़्यादा बढ़ाएगा। क्योंकि हमें याद रखना जरूरी है कि एक समय तो मस्क ये कह रहे थे कि टेस्ला का पेमेंट, वो अपनी कारों का पेमेंट भी वो क्रिप्टो करेंसी में या बिटकॉइन में स्वीकार करेंगे।
लेंगे। इसके अलावा हुआ क्या है कि जो Crypto Exchange है वो संकट में फंसते दिख रहे हैं। ताज़ा मामला जिपमैक्स का है। जिपमैक्स के प्लेटफॉर्म पर रोक लगी, जिपमैक्स ने जो विड्रॉल थे उनको रोक दिया। हालांकि बाद में कहा गया कि कंपनी ने विड्रॉल शुरू कर दिए। इससे पहले भी हमने देखा था कुछ एक्सचेंजेस ऐसे थे जिन्होंने बैंक्रप्सी तक की नौबत आ गई थी। सर, एक्सचेंजेस लगातार क्राइसिस में फंस रहे हैं, क्या इसी वजह से निवेशकों का जो भरोसा है वो लगभग डगमगा रहा है, डोल रहा है?
हाँ, एक्सचेंजेस का क्राइसिस में आना, बिटकॉइन और क्रिप्टो करेंसी में एक्सचेंजेस में का क्राइसिस में आना किसी दूसरे और कारोबार से या ट्रेडिंग से या सिक्योरिटी से काफ़ी अलग है। जैसा आमतौर पर हम जब स्टॉक मार्केट में या बॉन्ड मार्केट के संदर्भ में बात करते हैं तो उसमें एक्सचेंजेस आमतौर पर दो पक्षों के बीच कारोबार या लेन देन का माध्यम होते हैं।
माध्यम।
आप जो स्टॉक्स खरीदते हैं, हम जो स्टॉक्स खरीदते हैं, बाकी लोग जो स्टॉक्स खरीदते हैं, वो डिमैट फॉर्म में दूसरी एजेंसियों के पास सुरक्षित रहते हैं, चाहे वो डिपॉजिटरीज हों उनके बीच में। मान लीजिए एक्सचेंज कल बंद भी हो जाए, बर्बाद भी हो जाए, लेकिन आपका जो निवेश है वो सुरक्षित रहेगा। बिटकॉइन के साथ ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि इनके पीछे कोई रेगुलेटर नहीं है, इनके पीछे कोई डिपॉजिटरीज नहीं है, कोई गारंटी नहीं है कि अगर इन, आ, एक्सचेंज डूब जाता है तो ये पैसा आपको कैसे वापस मिलेगा, और वही वास्तव में हो रहा है। एलन मस्क का बाहर निकलना इस बात का भी संकेत दे रहा है कि आने वाले समय में डिलीवरी की क्राइसिस, यानी आपके बिटकॉइन निवेश में आपके बिटकॉइन आपको वापस मिलने का संकट आएगा। और ये इस चीज़ से प्रूव होता है कि सेल्सियस जो कि बड़ी फर्म है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बिटकॉइन में, उसने भी हाल में अपनी बैंक्रप्सी फाइल की, यानी उसने अपने आप आपको दिवालिया घोषित किया, उसका दिवाला निकल गया है। और उसने अपनी फाइलिंग में अदालत में ये कहा है कि जो उसके अर्न एंड बारो अकाउंट्स थे, यानी जो जहां पर लोग अपने बिटकॉइन रखते थे, उन्हें वो वापस चुका नहीं सकती क्योंकि ज़्यादातर लोगों ने उनके साथ नो डिलीवरी का एग्रीमेंट किया था, यानी बिटकॉइन जो उनके पास उपलब्ध है उनकी वापसी नहीं हो सकती। उनके लॉयर ने यह कहा है कि यूजर्स ने अपने लीगल पावर बिटकॉइन या क्रिप्टो को क्लेम करने के पहले ही सरेंडर कर दिए थे जब वो इस एक्सचेंज के साथ कारोबार कर रहे थे। और ये बिटकॉइन की ट्रेडिंग के साथ या बिटकॉइन के साथ सबसे बड़ी चुनौती आने वाले समय में होने वाली, जैसे जैसे एक्सचेंज या प्लेटफॉर्म डिफॉल्ट करेंगे, बंद करेंगे या रेगुलेटर्स के दबाव से क्रैश होना या ख़त्म होना शुरू करेंगे, जो भी उसमें है डिजिटल फॉर्मेट में वो मिलेगा कैसे, वो किसके पास है, वो वापस कहाँ से आएगा और जो वापस आएगा वो ट्रेड कहाँ होगा, ये बात हमें दिखाई देती है।
मिलेगा क्या?
पर एलन मस्क का बिटकॉइन से निकलना क्रिप्टो करेंसी बाजार के भविष्य के लिए कतई अच्छी खबर नहीं है।
नहीं है। बिटकॉइन वाली किसी भी कंपनी से आप कैसे जुड़ते हैं? एक वेबसाइट के माध्यम से। आप मान लीजिए कि वेबसाइट बंद, कंपनी बंद।